गुड मॉर्निंग बच्चों। कल अपने आयन विनिमय का टॉपिक किया और उसमें अपने लास्ट टॉपिक क्या पढ़ा था? लास्ट टॉपिक ये पढ़ा आयन विनिमय की क्रियाविधि। और वो क्रियाविधि क्या थी? आयन विनिमय की विद्युत गति की क्रियाविधि, जिसके द्वारा किसी भी मिट्टी में क्या होता है? आयन विनिमय। अब बात करते हैं कि आयन विनिमय होता किन के बीच में है? धनायन विनिमय और ऋणायन विनिमय पढ़े। और किन किन धनायनों का अपने पास विनिमय होता है और किन किन ऋणायनों का अपने पास विनिमय होता है। तो जो अपने पास धनायन होते हैं वो अधिकतर कौन से होते हैं? H plus धनायन, NH4 plus धनायन, Mg plus two धनायन, Ca plus two धनायन। ये धनायन क्या होते हैं? अधिक संख्या में किसमें पाए जाते हैं? मिट्टी में पाए जाते हैं। अब और भी कुछ धनायन होते हैं जो मेनली इसमें पाए जाते हैं, जैसे NH4, Mg plus two, Ca plus two, ये सारे धनायन, K plus two. अब ये क्या है? सारे पोषक तत्व के रूप में पाए जाते हैं। इसके अलावा अम्लीय मिट्टी में, अम्लीय मृदा में एल्यूमिनियम AlOH2 plus की प्रधानता होती है। अम्लीय मिट्टी में क्या होता है? AlOH plus two अधिक मात्रा में होता है, अधिक मात्रा में होता है, अधिक मात्रा में होता है। ठीक है, इसका मतलब जैसे जैसे पीएच का मान कम होगा, पीएच का मान क्या होगा? कम होगा, AlOH2 की मात्रा भी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। वैसे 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 इसकी मात्रा बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। अब देखना है कि पीएच पैमाना क्या होता है। देखो बच्चों, पीएच एक स्केल होता है, पैमाना होता है, जो कहाँ से होता है? चौदह तक होता है और, और बीच में क्या होता है? सात। सात पर क्या हो जाता है? वो उदासीन हो जाता है, उदासीन। ठीक है, और सात से ऊपर क्या होता है? क्षारीयपन आना स्टार्ट हो जाता है, यानी क्षारीयता दर्शाता है सात से ऊपर। और सात से नीचे क्या होता है? अम्लीयता दर्शाता है। अब हम कह रहे हैं कि A L O H two plus अधिक मात्रा में होगा तो मिट्टी क्या होगी? अम्लीय। और जैसे जैसे पीएच का मान कम होगा तो अम्लीयता क्या हो रही है? बढ़ रही है ना। तो उसी टाइप से पीएच का मान जैसे जैसे कम होगा वैसे वैसे A L O H two की प्रधानता बढ़ती है। क्लियर है? ठीक है। अब देखो ये तो हो गए अपने पास धनायन। अब बात करते हैं क्षारीय मिट्टियों में क्या होता है। तो क्षारीय मिट्टियों में मेनली OH होता है ऋणायन, और अम्लीय मिट्टियों में क्या होता है? H plus होता है धनायन। याद रखना अपने को। अब अपने पास बात करते हैं ऋणायन कौन कौन से होते हैं। ऋणायन अपने पास कौन कौन से होते हैं, क्लियर है? तो मिट्टियों में ऋणायन मुख्यतः एस ओ फोर माइनस दो, सी एल माइनस आदि प्रकार के मेनली ये ऋणायन पाए जाते हैं। वैसे अपने पास H P O four minus two, H P O four minus two, H two P O four minus ये ऋणायन भी पाए जाते हैं। परंतु ज़्यादातर बात आती है अपने पास सल्फेट मिट्टी की। तो सल्फेट मिट्टी में अपने पास जो ऋणायन पाए जाते हैं वो कौन सा होता है? ये सल्फेट ऋणायन होता है। कौन सा ऋणायन होता है? ये सल्फेट ऋणायन होता है। तो सल्फेट ऋणायन के बारे में पता चल गया आपको। और मेन बात आपको यही बतानी है कि अपने आगे जब धनायन विनिमय पढ़ेंगे तो धनायन विनिमय पढ़ने में अपने को ये ध्यान रखना है कि अपने पास धनायन कौन-कौन से आएंगे और ऋणायन कौन-कौन से आते हैं। ठीक है। अब बात करते हैं कि क्या होगा, इनका उपयोग क्या होगा, कहाँ काम आएंगे। ठीक है। और एक बात और लिखनी है नोट में कि जो क्षारीय मिट्टियां होती है, कौन सी मिट्टियां होती है? क्षारीय मिट्टियां। क्षारीय मिट्टियों में क्या होता है, मुख्यतः Na plus धनायन की अधिकता होती है। अगर Na plus धनायन अधिक मात्रा में है तो उस मिट्टी की क्षारीयता क्या होगी? ज्यादा। क्षारीयता ज्यादा यानी पीएच कहाँ होगी? सात से अधिक आती है। अब देखो काली मिट्टियों में जलोढ़, काली मिट्टी होती है अपने, उसमें क्या होता है, जलोढ़ व लेटराइट मिट्टी की दो मिट्टी होती है, जलोढ़ व लेटराइट की तुलना में क्या होता है, धनायनों की क्षमता ज़्यादा होती है, इसलिए इनकी धनायन विनिमय क्षमता भी क्या होती है, अधिक होती है। ठीक है। काली मिट्टी में क्या है, काली मिट्टी में जो अपने पास काली मिट्टी होती है, काली मिट्टी में कौन सा धनायन अधिक मात्रा में पाया जाता है? और वो धनायन अपने पास सी ए प्लस टू धनायन अधिक मात्रा में पाया जाता है। देखो सिंपल सिंपल सी बात है, इसमें सिर्फ आपको इतना सा बताना था मुझे कि इस चैप्टर में या धनायन विनिमय में अपने कौन-कौन से तो धनायन काम में आने वाले हैं और कौन-कौन से ऋणायन काम में आने वाले हैं। धनायन अपने पास H plus, N H four plus, M G plus two, C A plus two, K plus, N A plus, ये सारे पाए जाते हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, अम्लीय मिट्टियों में क्या होता है, एक और धनायन होता है L O H two plus, ये अधिक मात्रा में होगा तो क्या होगी, मिट्टी अम्लीय होती है, और ये अगर कम मात्रा में होगा तो मिट्टी क्या होती है, क्षारीय हो जाती है। अगर कोई मिट्टी ज़्यादा क्षारीय है तो उसमें किस धनायन की प्रधानता होती है, एन ए प्लस धनायन की प्रधानता होती है। क्लियर है बच्चों? अब बात करते हैं ऋणायन अपने पास कौन-कौन से आते हैं, ठीक है। ऋणायन अपने पास आते हैं sulphate, chloride, H P O four minus two, H two P O four minus, ये अपने पास ऋणायन आते हैं। पर ज़्यादातर अपने इसके बारे में पढ़ते नहीं हैं, ज़्यादातर अपने पढ़ते हैं धनायन विनिमय और धनायनों के बारे में, क्योंकि धनायन क्या करते हैं, पोषक पदार्थ उपलब्ध करवाते हैं, ठीक है। और पेड़ पौधे अधिक मात्रा में किसका उपयोग करते हैं, धनायनों का ही उपयोग करते हैं। तो अब अपने पढ़ेंगे जो नेक्स्ट पॉइंट अपने पास, ऋणायन विनिमय। तो एक स्लाइड के माध्यम से इसे अपने पढ़ेंगे। ये देखो, ये अपने पास ऋणायन विनिमय, बस इतना सा पढ़ना आपको ऋणायन विनिमय के बारे में, ठीक है। अब ऋणायन को अपने कहते हैं अम्ल विनिमय। क्या बोलते हैं, अम्ल विनिमय। ऋणायन को अपने क्या बोला, अम्ल विनिमय। क्लियर है, ठीक। ऋणायन को क्या बोला जाता है, अम्ल विनिमय। अब देखो अम्ल विनिमय से क्यों बोलते हैं। एक अभिक्रिया अपने पास एच सी एल, ये क्या है, अम्ल है, प्लस ये है एन ए ओ एच, ये क्या अपने पास क्षार है। आपने सिंपल सी जो अभिक्रिया है वो अपने टेंथ क्लास में पढ़ी होगी। जब अम्ल और क्षार अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनता है, लवण एन ए सी एल, और क्या निकल जाता है, जल का अणु बाहर निकल जाता है। तो ये क्या है अपने पास, जल, और ये अपने पास क्या है, लवण। क्लियर है। अब देखो NaCl को आप तोड़ोगे तो क्या बनेगा, Na plus और Cl minus. अब बताओ Na कहां से आया, क्षार से। Na किससे आया? क्षार से आया। क्षार को बोलते हैं अपने भस्म। क्लियर है? इसलिए क्षार पर आवेश कौन सा है? धनावेश। तो इसे बोलते हैं धनायन विनिमय को बोलते हैं भस्म विनिमय भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? भस्म विनिमय, ठीक है, या क्षार विनिमय या धनायन विनिमय, धनायन विनिमय। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गई बात? अब देखो Cl minus किससे आया है? अम्ल से आया है, तो मैंने यहां लिख दिया अम्ल से, ठीक है। अब आवेश कौन सा है? ऋणावेश, इसलिए ऋणायन विनिमय को क्या बोलते हैं अपने? अम्ल विनिमय भी बोला जाता है। अम्ल विनिमय, अम्ल विनिमय या क्या बोले इसे? ऋणायन विनिमय, ऋणायन विनिमय। क्लियर है बच्चों? बहुत ही आसान सी बात है, तो आपको ज़्यादा माथापच्ची नहीं करनी पड़ेगी इसके अंदर, और बहुत ही अच्छे तरीके से अपने से कर लेंगे। क्लियर है? तो इसे अपने हटा देते हैं, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको, और इसे अपने हटा देते हैं। क्लियर? ठीक। अब आपको पता चल गया कि इसे अम्ल विनिमय क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें जो ऋणावेश आता है वो किससे आता है? अम्ल से आता है, इसलिए क्या बोलते हैं इसे? अम्ल विनिमय कहते हैं। अब देखो, फास्फेट आयन के जिस अंश ने आयरन व एल्यूमिनियम के यौगिकों, यानी फास्फेट आयन होता है P O four minus three, P O four minus three, ये होता है अपने पास phosphate ion, phosphate ion. Phosphate ion क्या कर लेता है? आयरन और एल्यूमिनियम के साथ क्या कर लेता है अपने पास? अभिक्रिया कर लेता है, ठीक है, या सिलिकेट मिट्टी, आयरन या एल्यूमिनियम या सिलिकेट मिट्टी के साथ अभिक्रिया कर लेता है, जो अपने लास्ट क्लास में पढ़ी थी। क्लियर है? अब अभिक्रिया करके क्या कर लेता है, उसके स्थान पर जैसे OH आयन आ जाते हैं, ठीक है, पर अन्य ऋणायन जैसे OH आयन आ जाते हैं, ऐसे विस्थापन को अपने बोलते हैं ऋण विनिमय। क्लियर है? आपके पास मिट्टी है, उसमें आयरन एल्यूमिनियम है और सिलिकेट मिट्टी है, ये तीन अपने पास है। अब ये क्या है, इसके साथ कौन सा जुड़ा हुआ है? फॉस्फेट आयन, और इसको हटा कर क्या आ जाता है, इसकी जगह पर OH माइनस आ जाता है। फॉस्फेट पर कौन सा आवेश है? ऋणावेश, और इसके ऊपर कौन सा आवेश है?
ऋणावेश। तो एक ऋणावेश के द्वारा दूसरे ऋणावेश को हटाना वो क्या कहलाता है अपने पास? ऋणायन विनिमय। तो ये देखो सिंपल था, आपको सिंपल तरीके से बता देते हैं P O four minus three. अब क्या करेंगे, इसके, इसको हटा के अपने इसके ऊपर क्या लगा दिया, ओ एच माइनस। तो एक ऋणावेश के द्वारा दूसरे ऋणावेश को जब हटा दिया जाता है तो ऐसी व्यवस्था क्या कहलाती है, ऐसा प्रक्रम क्या कहलाता है, ऋणायन विनिमय। ठीक है, अब देखो धनायन विनिमय की क्रियाविधि काफी बड़ी थी और ऋणायन विनिमय की क्रियाविधि कोई ज्यादा बड़ी नहीं है, अपने मिनट में समझ सकते हैं। ठीक है, ये देखो ये ऋणायन विनिमय की क्रियाविधि के बारे में बता रहा है। ठीक है, अब क्या होता है, जैसे जैसे मिट्टी घटती है, ठीक है, जैसे जैसे मिट्टी घटती है, ये देखो मिट्टी घटने पर भास्मिक, भास्मिक कौन से होते हैं आपको भी बताया, भस्म यानी अम्ल, अम, सॉरी भस्म यानी धनायन, धनायन से क्या होता है, उनके प्रोटॉन की सक्रियता, उनके प्रोटॉन की स्वीकृति में वृद्धि बढ़ जाती है। जैसे जैसे अपने पास मृदा घटती है कि धनायन की संख्या बढ़ती है और उन, वो प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है। ठीक है, क्योंकि उनमें धनावेश की कमी हो जाती है। फिर क्या करेगा, वो प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता बढ़ती है, सक्रियता बढ़ जाती है। ये अपने पास आर ओ एच, अब इसे थोड़ा सा सही कर लेंगे, यहाँ पर एच आएगा, किताब में थोड़ा सा मिस्टेक है, H S O four minus. ठीक है, तो अब देखो R O H H two S O four, ये दोनों अभिक्रिया करेंगे तो क्या होगा, एक एच इसका यहाँ चला जाएगा, यहाँ चला जाएगा तो अपने पास अभिक्रिया क्या बन गई, R O H two plus, क्योंकि एच प्लस पर आवेश कौन सा होता है, प्लस का आवेश होता है। ठीक है, तो ये प्लस इधर चला गया और जिसके कारण से क्या होता है अपने पास एक इस पर ऋणावेश आ जाता है, क्योंकि पूरा आवेश उदासीन होना चाहिए। यहाँ पर कितना आवेश है, कोई आवेश नहीं है, जीरो, तो यहाँ भी जीरो होना चाहिए। यहाँ प्लस का एक और माइनस का एक कितने हो गए, जीरो हो गए ना। उसी टाइप से नीचे भी जीरो होना चाहिए। देखो R N S two S C L, अभिक्रिया किया तो एक एच यहाँ चला गया, ये वाला एच उठ के यहाँ, ये वाला एच उठ के यहाँ, यहाँ एच दो हो गए, यहाँ एच तीन हो जाएँगे और एक सी एल माइनस। आवेश बराबर होने चाहिए, प्लस का एक माइनस का एक कितने हो गए, जीरो हो गए, इसलिए ये अभिक्रिया संतुलित है। ठीक है, तो इन दोनों में क्या हो रहा है अपने पास, ऋणावेश बदल रहे हैं, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, ऋणायन विनिमय बोलते हैं।
अब क्या होता है, इस स्थिति में मृदा विलयन में अन्य ऋणायन के बदले अन्य ऋणायन विनिमय करेगा। अब क्या होता है कि ये ऋणायन आपस में आपस में बदलते रहते हैं और ऋणायन का विनिमय होता रहता है। अब क्वेश्चन कहाँ आता है board में? board में क्वेश्चन इस लाइन से आता है। देखो आपके board का क्वेश्चन बनता है यहाँ, ऋणायन विनिमय मुख्य रूप से एक पीएच परतंत्र का कार्य करता है। तो ये अपने क्वेश्चन वाली लाइन है। ऋणायन विनिमय का क्या कार्य, क्या कारण है, ये board में क्वेश्चन आने लायक है। क्लियर है बच्चों? तो आपके पास क्वेश्चन बन गया कि ऋणायन विनिमय का, का क्या कार्य होता है। तो ऋणायन विनिमय का मुख्य कार्य पीएच परितंत्र का कार्य होता है, यानी पीएच को मेंटेन रखना होता है। धनायन विनिमय के विपरीत ऋणायनों को रखने की क्षमता अम्लता के साथ बढ़ती है। उदासीन मृदा के निश्चित आयन जैसे C L N O three का अधिशोषण बहुत कम या नहीं होता। भाई ये कहना चाह रहा है कि उदासीन मिट्टी में कुछ आयन होते हैं फिक्स होते हैं, और वो आयन होते हैं सी एल माइनस और एन ओ थ्री माइनस। अब कोई ऐसा व्यक्ति होगा क्या जिसके पास पैसे हों फिक्स डिपॉजिट में रखे हुए, एफ डी में रखे हुए पैसे, दो लाख के दो लाख रुपए वो एक साथ निकाल सकता है? नहीं निकालेगा, फिक्स डिपॉजिट है, यानी उस पैसे को वो छू नहीं सकता, पाँच साल के लिए रखे हुए हैं, दस साल के लिए रखे हुए हैं। उसी टाइप से कि मिट्टी में ये आयन होते हैं सी एल माइनस और एन ओ थ्री माइनस, तो ये फिक्स होते हैं और इसलिए इनका क्या अधिशोषण होता ही नहीं, या होता है तो बहुत ही कम होता है, ना के बराबर होता है। ठीक है, जबकि पी ओ फोर माइनस और A S O four minus, P O four minus three और A S O four minus three का अधिशोषण कम तथा अधिक दोनों पीएच वाली मिट्टियों में होता है। और ये दो जो अपने पास आयन है, यानी ये अपने पास खुला पैसा है, अपने चाहे तो जितना खर्च दें, ना चाहे तो अपने कम खर्चे, ये अपने पास खुला पैसा है, फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं है, एफडी नहीं है। क्लियर है? ठीक है, तो ऐसे पी ऐसे आयनों का अपने अधिशोषण दोनों टाइप की मिट्टियों में कर सकते हैं। क्लियर है? तो ऋणायन विनिमय इतना सा है, इसे एक बार आपको क्या करना है, पढ़ना है बस, और कुछ नहीं है इसके अंदर। बहुत ही लिमिटेड क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आएगा तो मेनली यही क्वेश्चन आ सकता है इसमें से, जो मैंने आपको ये अंडरलाइन किया हुआ है। क्लियर है? हम्म। अब बात करते हैं जो पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं इसमें से। लास्ट ईयर में कोई क्वेश्चन आए हुए हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट भी है, अगर आप पढ़ना चाहते हो आगे और मिट्टी के बारे में, तो ये बेसिक नॉलेज है उसकी। क्लियर है? और ये बेसिक नॉलेज अपने को क्या करनी है, पढ़नी है। ठीक है, तो उस टॉपिक का नाम है अपने पास धनायन विनिमय क्षमता। धनायन धनायन विनिमय क्षमता, ठीक है, इसे बोलते हैं C E C, cation exchange capacity. क्या बोला जाता है? कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी, ठीक है, धनायन विनिमय क्षमता। पहली बात तो ये कि धनायन विनिमय क्षमता होती क्या है। धनायन विनिमय क्षमता यानी पहली बात आपको बेसिक सी बात है जो अपने लास्ट पढ़ी हुई है शायद, और वो है कि धनायन विनिमय होता कहाँ है, कहाँ होता है बच्चों? धनायन विनिमय होता है मिट्टी के पृष्ठ पर, और पृष्ठ को हिंदी में क्या बोलते हैं? संकीर्ण, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे मिट्टी की धनायन विनिमय क्षमता मिट्टी के पृष्ठ की क्षमता होती है। मिट्टी की धनायन विनिमय क्षमता, धनायन विनिमय क्षमता, क्षमता मिट्टी की पृष्ठ की क्षमता है, यानी ये मिट्टी के पृष्ठ की क्षमता बताती है। पृष्ठ की क्षमता कैसे बताएगी बच्चों? तो अब क्या होता है, इसमें अपने एक लाइन लिखेंगे कि मिट्टी की धनायन विनिमय क्षमता के आधार पर मिट्टी के पृष्ठ द्वारा अधिशोषित संपूर्ण धनायनों को दर्शाया जाता है। यानी ये मिट्टी का पृष्ठ है, इस पर कितने धनायन आ सकते हैं, कितने धनायन आ सकते हैं। तो ये क्या होती है, मिट्टी की धनायन विनिमय क्षमता यानी कैपेसिटी को बताती है, ठीक है, ठीक है। तो इसकी इकाई यह मृदा के पृष्ठ पर अधिशोषित, अधिशोषित होने वाले धनायनों की संपूर्ण संख्या बताती है, संपूर्ण संख्या बताती है।
संपूर्ण संख्या बताती है। इसकी इकाई, इकाई बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों ये। इसकी इकाई सेंटी मोल प्रति केजी होती है, यानी सेंटी मोल पर केजी इसकी क्या होती है, इकाई होती है। बहुत ही आसान सा है पॉइंट और इंपॉर्टेंट बहुत है ये, ठीक है। अच्छा, तो ये चीज आपको याद होगी कंफर्म, पेपर में आने लायक क्वेश्चन है कि धनायन विनिमय क्षमता किसे कहते हैं और इसकी इकाई क्या होती है, सेंटीमोल पर केजी होती है। क्लियर है, ठीक है। और इसे किसके द्वारा दर्शाया जाता है, सीईसी के द्वारा। इसकी परिभाषाएँ लिखे आप। एक किलो, एक किलो मिट्टी के द्वारा, एक किलो मिट्टी के द्वारा, मिट्टी कौन सी और नीचे शुष्क मिट्टी, एक किलो शुष्क मिट्टी के द्वारा अधिशोषित H plus ion, मान लो ये मिट्टी है और ये कितनी, एक केजी, एक केजी है, इसने क्या कर रखे हैं, एक, अ, कितने H plus अधिशोषित कर रखे हैं, एक किलो शुष्क मिट्टी द्वारा अधिशोषित H plus ion या उसके जैसे धनायन, ठीक है, उसके जैसे धनायन को अधिशोषित, अ, की अधिशोषित मात्रा क्या कहलाती है, धनायन विनिमय क्षमता कहलाती है, धनायन विनिमय क्षमता कहलाती है। दोबारा बोल रहा हूं मैं, एक किलो शुष्क मिट्टी के द्वारा, यहां पर लिख ही देता हूं मैं, ठीक है, हम्म। एक केजी शुष्क मिट्टी के द्वारा, मिट्टी के द्वारा, द्वारा द्वारा अधिशोषित, अधिशोषित H plus ion या उसके उसके समतुल्य, समतुल्य मतलब उसके समान, जैसे धनायन प्लस वन प्लस टू, ठीक है, समतुल्य धनायन की अधिशोषित मात्रा, अधिशोषित मात्रा उस मिट्टी की धनायन विनिमय क्षमता कहलाती है। धनायन, धनायन विनिमय क्षमता कहलाती है, क्षमता कहलाती है। क्लियर है? बहुत ही आसान है। तो धनायन विनिमय क्षमता को आप समझ गए। अब धनायन विनिमय क्षमता में क्या होता है कि मिट्टी की जो क्वालिटी है वो डिसाइड होती है, यानी जिसकी धनायन विनिमय क्षमता जितनी ज़्यादा होगी वह मिट्टी उतनी ज़्यादा क्या होगी, उपजाऊ होगी, बढ़िया क्वालिटी की होगी, ठीक है, वो उतनी ही ज़्यादा धनायनों को अपनी सतह पर क्या कर पाएगी, धारण कर पाएगी। क्लियर है? अब क्या होता है, अलग-अलग मिट्टियों की धनायन विनिमय क्षमता भी क्या होती है, अलग-अलग होती है। तो अपने देखते हैं कि वो मिट्टियों की धनायन विनिमय क्षमता कैसे होती है। क्लियर है? अब देखो, ये अपने पास अलग-अलग टाइप की मिट्टियां पड़ी है, ये अपने पास अलग-अलग टाइप की मिट्टियां पड़ी है और इन सभी की धनायन विनिमय क्षमता क्या है अपने पास, अलग-अलग है। क्लियर है? हम्म। अब देखो यहां पर अपने पास क्या है, ये मृदा है, ठीक है। अब ये औसत मान है और ये एक रेंज है। औसत मान यानी फिक्स है। जैसे मैं गंगानगर, सूरतगढ़ से गंगानगर गया तो क्या हुआ, मैं ऐसे तो थोड़ी बताऊंगा कि रास्ते में 40 किलोमीटर थी, फिर 50 किलोमीटर की, फिर 80 करी, फिर 100 करी, तो मैं ऐसे ही कहूँगा भाई मैं गया 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। तो यही है कि ये एवरेज मान है, वो औसत मान होता है, ठीक है। अब फिर ये रेंज होती है, मैंने कहा भाई मैंने स्पीड रखी 20 से लेकर 80 के बीच में, तो ये रेंज हो गई, ठीक है। इसी टाइप से इसमें क्या होता है, ये एक रेंज फिक्स है, ये केओलिनाइट मिट्टी है, ठीक है, सिलिकेट मिट्टी। उसमें क्या होता है कि सीईसी का मान क्या होता है, 8, और सीईसी की यूनिट क्या है, सेंटीमोल पर केजी होता है, 8 सेंटीमोल पर केजी, और इसका कितना होता है, 3 से 15 सेंटीमोल पर केजी। उसी टाइप से इलाइट, फिर आता है मांटमोरिलोनाइट, Vermiculite, chloride, allophane, oxide and hydroxide. फिर आता है ह्यूमस। अब क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे ज़्यादा धनायन विनिमय क्षमता किसकी होती है? सबसे ज़्यादा धनायन विनिमय क्षमता किसकी होती है? तो बताओ बच्चों देख के, सबसे ज़्यादा धनायन विनिमय क्षमता किसकी होती है? ह्यूमस की होती है। अब आपसे कोई पूछ ले कि सबसे कम धनायन विनिमय क्षमता किसकी होती है, तो आप देख के बता सकते हो आसानी से, सबसे कम धनायन विनिमय क्षमता हो रही है अपने पास ऑक्साइड एंड हाइड्रोक्साइड की। ये क्वेश्चन आ सकते हैं, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन बनते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब क्या करना है आपको, क्या करना है आपके लिए काम ये है कि आपको धनायन विनिमय क्षमता और इसकी यूनिट पूरी अच्छी तरह से पढ़नी है। इसकी यूनिट के बारे में कुछ दो तीन पॉइंट है वो आपको खुद करने हैं, जिससे आपकी बढ़िया प्रैक्टिस हो, ठीक है। अब बात करते हैं धनायन विनिमय को, विनिमय क्षमता को प्रभावित करने वाले कारक। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ धनायन विनिमय, धनायन विनिमय क्षमता को प्रभावित करने वाले करने वाले कारक। ऐसे कौन से कारक है जिससे धनायन विनिमय क्षमता प्रभावित हो सकती है, अपनी सीईसी प्रभावित हो सकती है? तो पहला है वो है मृदा के कणों का आकार। कौन सा है? मृदा के कणों का आकार। तो फर्स्ट है अपने पास मृदा के कणों का आकार। अपने लास्ट टॉपिक में पढ़ चुके थे कि पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। जितना छोटा आकार होगा उसका पृष्ठीय क्षेत्र उतना ही ज्यादा होगा, क्लियर है। और जितना बड़ा आकार होगा उसका पृष्ठीय क्षेत्र उतना ही कम होता है। अब तो सिंपल सी बात है, जिस मिट्टी की कण का आकार, आकार क्या होगा, छोटा यानी कम होगा, उसकी सीईसी यानी धनायन विनिमय क्षमता क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी। अब बताओ ह्यूमस के कणों का आकार कितना होता है, छोटा होता है, इसलिए उसकी धनायन विनिमय क्षमता भी ज्यादा होती है। कितनी होती है, डेढ़ सौ से कितनी? डेढ़ सौ से तीन सौ सीईसी सेंटीमोल पर केजी होती है। जबकि आयरन व हाइड्रोक्साइड वाले के कणों की आकार बड़ा होता है, इसलिए उनकी जो धनायन विनिमय क्षमता होती है वो क्या होती है? कम होती है। नेक्स्ट पॉइंट है क्ले की मात्रा व प्रकार, यानी मिट्टी की मात्रा व प्रकार। अब अपने पास क्ले पड़ी है आपने। दूसरा, क्ले की मात्रा व प्रकार। अब बताओ आपने क्ले कौन कौन से पढ़े? हाँ, क्ले अपने पढ़े थे मांट मोरिलोनाइट, इलाइट और, और कौन सी? केओलिनाइट। कौन सा? केओलिनाइट। हाँ, अब देखो अपने पास कि जैसे जैसे क्ले की मात्रा बढ़ेगी मिट्टी के अंदर, क्या बढ़ेगी? क्ले की मात्रा, क्ले की मात्रा बढ़ेगी तो धनायन विनिमय क्षमता बढ़ जाएगी। और क्ले में किसकी मात्रा बढ़ेगी? मांट मोरिलोनाइट, मांट मोरिलोनाइट की मात्रा बढ़ेगी तो धनायन विनिमय क्षमता भी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। क्लियर है बच्चों? तो दूसरा पॉइंट अपने पास हो गया क्लियर, ये है सिंपल सा पॉइंट है। और चौथा पॉइंट अपने पास, चौथा पॉइंट अपने पास क्या है? मिट्टी की पीएच। कौन सा है? मिट्टी की पीएच। थर्ड पॉइंट अपने पास मृदा पीएच है। अब बताओ पीएच के बारे में अपने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अब बताना है आपको कि क्षारीय मिट्टियों में क्या, क्षारीय मिट्टियों में धनायन विनिमय क्षमता अम्लीय मिट्टियों से ज्यादा होती है। क्षारीय मिट्टियों में धनायन विनिमय क्षमता, क्षारीय मिट्टी होगी बढ़ेगी तो धनायन विनिमय क्षमता क्या होगी? बढ़ जाएगी, क्योंकि क्षार पे कौन सा आवेश होता है? ऋणावेश, ठीक है। तो फिर वो धनावेश को क्या करेगा? अपनी तरफ आकर्षित करेगा और धनायन विनिमय क्षमता भी क्या होगी? बढ़ेगी। यानी इसका मतलब अपने कह दें कि पीएच बढ़ेगी, अगर मिट्टी क्षारीय होगी तो पीएच बढ़ेगी, अगर पीएच बढ़ेगी तो धनायन विनिमय क्षमता भी क्या हो जाएगी अपने पास?
बढ़ जाएगी। या क्षारीय मिट्टी बढ़े या पीएच बढ़े तो धनायन विनिमय क्षमता बढ़ जाती है। जो फोर्थ पॉइंट है अपने पास, कार्बनिक पदार्थ। लास्ट पॉइंट है, वो है अपने पास कार्बनिक पदार्थ। कौन सा है? कार्बनिक पदार्थ। और कार्बनिक पदार्थ में अपने पास बच्चों क्या आता है? कार्बनिक पदार्थ में सड़े गले पत्ते, ठीक है, या अपने कहते हैं ह्यूमस आता है। ह्यूमस क्या होता है? कार्बनिक पदार्थों से मिलकर बना होता है। जैसे जैसे ह्यूमस की मात्रा बढ़ती जाएगी वैसे वैसे धनायन विनिमय क्षमता भी क्या हो जाएगी? बढ़ती जाएगी। क्योंकि ह्यूमस के कणों का आकार छोटा होता है, छोटे कणों पर क्या होता है बताओ? जितना छोटा आकार होगा पृष्ठ का क्षेत्रफल बढ़ जाएगा और धनायन विनिमय क्षमता भी क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। तो आज के लिए अपने टॉपिक को यहीं विराम देते हैं और कल के लिए कुछ टॉपिक बचा के रखते हैं ताकि अपने से दो तीन या चार क्लास में ही ख़त्म करें। ज़्यादा अपने लंबा नहीं खींचेंगे, बढ़िया टॉपिक है और आसानी से समझ में आने वाला भी टॉपिक है। कल इसको टॉपिक को अपने पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी समस्या डाल सकते हैं। तब तक के लिए thank you और पढ़ते रहिए बढ़िया।